नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आप देख रहे हैं माई फंडामेंटल। तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं upcoming ipo के बारे में। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि गवर्नमेंट कंपनी का ये एक IPO है जो आपको मार्केट में जल्द ही दिखेगा। और रिसेंट आईपीओस की अगर मैं बात करूं जैसे कि आईआरएफसी, तो उसने आपको ठंडी लिस्टिंग दिखाई है। डिस्काउंट पे इसकी लिस्टिंग हुई थी और जो इसकी डिस्काउंट पे लिस्टिंग हुई थी उसके पीछे एक वजह थी और जो वजह थी वो था बजट। बजट के कारण आपको उसमें डिस्काउंट पे लिस्टिंग दिखी थी। अगर मैं आईआरसीटीसी की बात करूं तो उसने आपको शानदार रिटर्न्स कमा के दिए हैं। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि आपको पता चले कि सेंटीमेंट सबसे ज़्यादा ऊपर होते हैं। और इस IPO के बारे में भी आपको मैं बताऊंगा कि क्या इनका बिजनेस है और कब आपको ये IPO दिख सकता है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आपका कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप हमें इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे आपके डाउट सॉल्व करने में। तो दोस्तों चल दोस्तों चलिए बात करते हैं इस IPO के बारे में। तो दोस्तों मैं इकोनॉमिक टाइम्स की वेबसाइट पे आ चुका हूं, तो यहाँ पे आप ये आर्टिकल देख सकते हैं। ये पाँच तारीख को आर्टिकल आया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं government begins Wapcos IPO process to sell 25% stake. यहाँ पे आप देख सकते हैं 25% स्टेक, छोटा मोटा स्टेक नहीं होता है, बहुत बड़ा स्टेक होता है 25%, यानी कि आपको अच्छा खासा माल मिलने के चांसेस हैं। और अगर आपको मिल गया तो आपकी लॉटरी भी पूरी लग सकती है। बट आपको बिजनेस के बारे में जानने के बाद ही बताऊंगा कि आपको कैसी लिस्टिंग मिल सकती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं the government has started the process of initial public offering of Wapcos limited where it will sell 25% stake, the department of investment and public asset management said Friday. तो दोस्तों अब फ्राइडे को उन्होंने बोला है कि पूरी इसकी तैयारी हो चुकी है और जल्द ही आपको मार्केट में दिखेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं the department has floated tenders for engaging a registrar and advertising agency for disinvestment process. तो एडवर्टाइजमेंट भी आपको जल्द ही दिखेगी और एजेंसी जो है वो दोस्तों आ, जल्द ही आपको आती हुई दिखेगी। और इन्होंने जो है बोला है कि इंटरेस्टेड पार्टीज जो है वो सबमिशन करें ट्वेंटी फोर फैब तक। तो दोस्तों अभी बात करते हैं कंपनी के बिजनेस के बारे में। बिजनेस के बारे में जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों बात करूं अगर मैं इसकी वैपकॉस की, तो ये एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस है under the ministry of Jal Shakti incorporated on जून 26 1969। तो ये कंपनी की आपके सामने डिटेल्स हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं कंपनी की तो company is a technology driven consultancy and EPS organisation with strong global presence in the field of water, power and infrastructure sector. तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये इनका धंधा और ये इनका दोस्तों पोटेंशियल है। जिस सेक्टर से बिलोंग करती है वहाँ पे डेफिनेटली पोटेंशियल ज़रूर है। तो यहाँ पे आगे मैं बात करूँगा पेड अप कैपिटल की। The paid up capital is R S hundred crore as on March thirty first twenty twenty. तो दोस्तों अगर मैं बात करूँ इनके रेवेन्यू की तो रेवेन्यू जो है वो दोस्तों ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी में इन्होंने लगभग लगभग वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़ के आसपास का दिखाया था। जो ट्वेंटी एटीन नाइनटीन की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों वन थाउजेंड फोर हंड्रेड थर्टीन था और यहाँ पे आप इंक्रीज देख सकते हैं नाइन पॉइंट सेवन वन परसेंट का इंक्रीज देखने को मिला था। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों लगभग लगभग इन्होंने 212.32 करोड़ पे दिखाया था और लगभग लगभग 4.5% का इन्होंने इंक्रीज दिखाया था। तो दोस्तों आपको पता है कि जो इनका गवर्नमेंट का डिसइन्वेस्टमेंट पर्पस है वो लगभग लगभग 1.575 लाख करोड़ का है और इसमें आपको एल आई सी का भी IPO दिखेगा। और अगर मैं बात करूं एल आई सी के IPO की तो इसकी डिटेल भी मैं आपको बता दूं कि अक्टूबर टू नवंबर महीने में आपको दिख सकता है या फिर दिसंबर महीने तक आपको इसकी लिस्टिंग होती हुई दिख सकती है। तो आपके जेब में पैसा भी होना चाहिए, आप क्या चाहते हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, आपको उसके लिए पैसा चाहिए, पैसे से ही पैसा बनता है और अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप दोस्तों कमा भी नहीं सकते। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि काफ़ी अच्छी कंपनी है और जिस सेक्टर से बिलोंग करती है वहाँ पे पोटेंशियल भी बहुत ज़्यादा है और जिस हिसाब से गवर्नमेंट प्राइवेटाइजेशन कर रही है तो यहाँ पे दर्शाता है कि गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिवली काम कर रही है, उन्हें फंड की ज़रूरत भी है और प्राइवेटाइजेशन के फेवर में मैं बिल्कुल बिल्कुल हूँ। और आप क्या सोचते हैं आप कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। डिसइन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो 25% का जो स्टेक होता है वो छोटा मोटा स्टेक नहीं होता है। तो यहाँ पे आप इसके IPO को सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे कोई भी डेट्स नहीं आई हैं, बट डेट्स आपको जल्द ही मार्केट में आती हुई दिखेंगी। मार्केट की अगर मैं बात करूं तो ये IPO आपको जुलाई से लेके दिसंबर तक के महीने में दिख सकता है, इवन उससे भी जल्दी आपको दिख सकता है और इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं। But in the end in the end जो सबसे बड़ी चीज़ है वो है दोस्तों सेंटीमेंट्स। इसलिए मैंने आपको सबसे पहले I R F C का एग्जाम्पल दिया था। इतना अच्छा कंपनी होने के बावजूद भी उसने आपको ठंडी लिस्टिंग दिखाई थी। इवन आपने एस बी आई कार्ड्स भी देखा होगा, इतनी अच्छी कोई एग्जाम्पल नहीं थी मार्केट में। हम उसका कंपैरिजन जो है वो दोस्तों अमेरिकन एक्सप्रेस के साथ करते थे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपैरिजन के बावजूद भी वो सेंटीमेंट्स की वजह से ठंडी हुई थी और इसकी भी आईआरएफसी की भी ठंडी हुई थी। इसलिए सेंटीमेंट्स बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं और इसके सेंटीमेंट्स कैसे रहेंगे ये तो आईपीओ के क्लोज होने पे ही हम बता पाएंगे, बट डेफिनेटली कंपनी बहुत बढ़िया है और इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।